So hello friends, welcome back to this video. कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। सो यार, आप लोगों के बहुत ज़्यादा क्वेश्चन थे कि भैया प्लीज़ बता दीजिए कि allahabad university में अगर हॉस्टल लेते हैं उसका फ़ीस कितना होता है, rent या फिर अदर चार्ज जो होते हैं वो सब कितना पड़ता है, उसके बारे में आपको जानना था। तो आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि कितना फ़ीस पड़ता है हॉस्टल में अगर आपको हॉस्टल मिल जाता है तो क्या फ़ीस स्ट्रक्चर है, एंड उसके साथ साथ एक और चीज़ बताने वाला हूँ कि कौन से हॉस्टल जो हैं वो अच्छे हैं। यहाँ पर आप सभी को दिखाई देगा कि मतलब अच्छे नहीं, कौन कौन से हॉस्टल हैं basically for boys and girls दोनों के लिए। तो कौन कौन से हॉस्टल हैं एंड इंटरनेशनल स्टूडेंट के लिए कौन सा हॉस्टल है, सभी के बारे में डिस्कस करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है यार, चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किया ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट जानकारी मिलती रहती है, तो प्लीज़ टेलीग्राम ज्वाइन करिए। चलिए स्टार्ट कर देते हैं। सो, यहाँ पर भैया आप सभी लोग देख पा रहे होंगे ये है फीस स्ट्रक्चर। अगर हम बात करें, देखो following shall be the fee structure of all the university hostel. तो अगर हम बात करें भैया कल्चरल एक्टिविटीज़ की, तो सांस्कृतिक कार्यक्रम के लिए यहाँ पर पाँच सौ रुपये लिए जाते हैं, एंड गेम्स के लिए भैया thousand rupees, and hostel maintenance and user charge, मतलब कि हॉस्टल को मेंटेन करने के लिए, सफाई वगैरह के लिए दो हज़ार रुपये आपसे चार्ज किए जाते हैं। ये तो हो गया फर्स्ट में। सेकंड क्या चार्जेस हैं, ठीक है, ये अभी rent नहीं है, अभी rent तो मैं दिखाने वाला हूँ, rent बहुत ज़्यादा नहीं होता, कम होता है, अभी देखना आप लोग। तो the entire cost of electricity and water charge will be equal divided among the residents of the hostel. इसका मतलब ये है भैया कि जितने भी मतलब जैसे मान लीजिए इलेक्ट्रिसिटी आई तो हर एक रूम का अलग नहीं आता है, पूरा एंटायर जितना भी उस रूम मतलब उस हॉस्टल में रूम है सबका डिवाइड हो के आप लोगों के जो बिजली की कॉस्ट है एंड जो वाटर के चार्ज हैं वो सब मिलकर आते हैं। तो जो आता है मतलब initially the initially electricity and water charge of eight thousand for single room, ये एक रूम के लिए वन मतलब एट थाउजेंड है, एंड फॉर डबल रूम तो अगर कोई डबल है जैसे दो लोग साथ में रहते हैं तो उनके लिए सेवन थाउजेंड पर मतलब पड़ेगा, ठीक है। तो ये चार्ज है, है ना, एक किसके लिए भैया, ये है वाटर एंड इलेक्ट्रिसिटी के लिए। अब देख लेते हैं आगे नेक्स्ट भैया, तो अगर कोई री एडमिट करता है इसमें जा कर के हॉस्टल में तो उसको पाँच सौ रुपये अलग से देना पड़ेगा, ये सब आप देख लेना। अगर J R F S R F के थ्रू कोई आ रहा है जो कि एक फेलोशिप होता है, तो आप सभी तो उसमें से आई थिंक नहीं होंगे, तो अगर आप कोई J R F S R F से आ रहा है तो उसको भी एच आर ए के अकॉर्डिंग ही फीस अपना पे करना पड़ेगा। Rent देख लेते हैं भैया, the monthly rent for a single seated room will be three hundred and for a double seated room टू हंड्रेड। तो rent जो आप लोगों का है, जिसको बोलते हो आप किराया, तो वो केवल और केवल तीन सौ रुपये है, ठीक है, वन मंथ का, for single month. So one month का जो मंथली किराया है वो केवल तीन सौ रुपये, तो आपका बारह महीने का छत्तीस सौ रुपये टोटल होगा बस, ठीक है। वो तो जो मैंने दिखाया इसके पहले वो सब इलेक्ट्रिसिटी बिल थे, हालांकि वो एक महीने के नहीं थे, वो शायद से जब तक आप पढ़ोगे तब तक के थे या फिर वन ईयर के थे, उसमें मेंशन नहीं किया गया है। बट वो या तो फिर वो वन ईयर के हैं या तो फिर जब तक आपका कोर्स कंप्लीट नहीं होता तब तक के हैं, है ना। सो मोड ऑफ पेमेंट, आप कैसे पेमेंट कर सकते हो, तो ऑल फीस एंड, अ, जो rent चार्ज है उसको आप पे कर सकते हो भैया बैंक के थ्रू, ठीक है। तो बैंक के थ्रू आप जाकर हॉस्टल, अ, का जो मतलब पेमेंट सिस्टम होगा उसमें पे कर सकते हो, ठीक है। जब आप पे कर सकते हो तो ये सब आपका पूरा दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर आपको कैसे, अगर आपको हॉस्टल नहीं चाहिए तो आप रिफ़ंड वगैरह का क्या चक्कर होता है वो सब आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा, ठीक है। अच्छा, तो आप बोलोगे कि आप तो बोल रहे थे कट ऑफ भी बताएंगे, तो cut off क्यों नहीं बता रहे हो? cut off की वीडियो मैंने ऑलरेडी बता दिया भैया, अगर नहीं देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाकर देख लीजिए सभी लोग, है ना। चलिए यार नेक्स्ट देख लेते हैं भैया अभी हॉस्टल के नेम के कौन कौन से हॉस्टल हैं। तो the scheduled list of hostel see rule one, यहाँ पर आप सभी को भैया दिखाई देगा। अच्छा, अभी अगर आप मेरी वीडियोस को फॉलो करते होंगे तो एक, एक वीडियो में मैंने बताया था कि अभी कुछ नए हॉस्टल बन रहे हैं, तो नए हॉस्टल बन गए तो इस बार cut off आपकी हो सकता है कम जाए। तो बॉयज़ हॉस्टल देख लेते हैं, girl hostel. Boy, boys hostel में भैया यहाँ पर डॉक्टर अमरनाथ झा हॉस्टल है एंड डायमंड जुबली हॉस्टल है एंड सर गंगा नाथ झा हॉस्टल है and sir P C Banerjee hostel है, सर सुंदर लाल हॉस्टल है, डॉक्टर टी सी हॉस्टल है and doctor S Radhakrishnan hostel है एंड शताब्दी बॉयज़ हॉस्टल है। तो ये भैया हो गया यहाँ पर आठ हॉस्टल है फॉर बॉयज़, सिक्स हॉस्टल है फॉर गर्ल। इसीलिए भैया गर्ल का जो है वो cut off कम जाता है क्योंकि हॉस्टल नंबर ऑफ में ज़्यादा है एंड जो गर्ल की स्टूडेंट संख्या है वो कम है, मतलब गर्ल जो है वो काफ़ी कम कंपैरिजन में अगर बात करें बॉयज़ के तो काफ़ी कम होते हैं एंड हॉस्टल लगभग लगभग इक्वल ही है, छः हॉस्टल है। तो देख लेते हैं सरोजनी नायडू हॉस्टल है एंड प्रियदर्शनी हॉस्टल है, कल्पना चावला हॉस्टल है एंड शताब्दी हॉस्टल है, महादेवी वर्मा गर्ल हॉस्टल है, hall of residential girl hostel है। ये भैया इंटरनेशनल हॉस्टल यानी कि अगर international house for the foreign student, तो अगर कोई फॉरेन से आ रहा है केवल बॉयज़ के लिए है। सो आई होप आप सभी को यार ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। इसका स्क्रीनशॉट मैं शेयर करने वाला हूँ अपने टेलीग्राम पर, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए। चलिए फ्रेंड्स आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।